नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है वो पश्चिम बंगाल से। बाबुल सुप्रियो TMC में फिर से शामिल हो गए हैं और इतना होना पूरे देश में इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बन गई है और भारतीय जनता पार्टी को इस वक्त सबसे बड़ा झटका लगा पश्चिम बंगाल में। आज इसी सवाल पे हम लोग बातचीत करेंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि बाबुल सुप्रियो, सुप्रियो को TMC में शामिल होना पड़ा। ऐसा क्या हुआ कि चुनाव के ठीक बाद भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता ढह गए और तमाम लोग जो है TMC में शामिल हो गए। आखिर mamta बनर्जी जिस पे TMC पे लगातार भारतीय जनता पार्टी के तमाम दिग्गज स्टार नेता अटैक करते हैं, लेकिन उसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो आखिर क्यों? फिर एक नया खेला क्यों आखिर शुरू हो गया है? इन तमाम सवालों का जिक्र करेंगे, इन तमाम सवालों का जवाब देंगे अनुजा। अनुजा, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहला यही खबर है, सबसे पहला सवाल भी यही है, इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है कि बाबुल सुप्रियो जो TMC में शामिल हुए हैं, क्या वजह देख रही हैं अनुजा आप, किस वजह से वो हो गए होंगे?
देखिए, बाबुल सुप्रियो जो हैं वो BJP में थे और चुनाव के वक्त उन्होंने काफ़ी चुनाव प्रचार भी किए थे और BJP जो है वो लगातार आ, काम के थ्रू ही जो है वो पार्टी में नेताओं को जगह देती है। लेकिन बाबुल सुप्रियो के साथ हुआ क्या कि जब कैबिनेट विस्तार हुआ उसमें बाबुल सुप्रियो पहले से ही मिनिस्टर थे, लेकिन उसके बाद जो कैबिनेट में फिर से फेरबदल हुआ उसमें जो है वो बाबुल सुप्रियो को वहाँ से हटा दिया गया, जिसका उन्हें काफ़ी बुरा लगा। उसके बाद से लगातार वो बयान भी जारी कर रहे थे, डायरेक्टली तो नहीं बात कर रहे थे लेकिन इनडायरेक्टली वो जो है भाजपा सरकार पर हमलावर जरूर नजर आ रहे थे और इसी को लेकर कहीं ना कहीं जो है वो पार्टी से खफा थे और अब जो है वो उसका परिणाम सामने आया है, अब जो है वो TMC में शामिल हो गए हैं।
अब सवाल ये है अनुजा कि ठीक आपने जिस तरह से जिक्र किया कि नई मोदी का जो टीम बना था उसमें कई मंत्रियों का प्रमोशन और डिमोशन हुआ था, जिसमें से एक बाबुल सुप्रियो है। लेकिन अब सवाल ये है कि इनके साथ साथ जब चुनाव खत्म हुए पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव में, तो आपने देखा कि एक के बाद एक लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेता TMC में शामिल हो रहे हैं, लेकिन ठीक चुनाव से पहले TMC के नेता भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे थे। ये राजनीति किस तरह की राजनीति है, इसको किस तरह से आप देखते हैं?
देखिए, जब बंगाल में चुनाव होने थे उससे कई महीने पहले से ही भाजपा के कई नेता बंगाल पहुंचे थे और कई महीनों तक वहां चुनाव प्रचार चला था, जिसके बाद से कई नेता जो है ये कयास लगा रहे थे कि BJP की लहर है तो इसमें बंगाल को भी जो है वो जीत मिल जाएगी। इस वजह से कई नेता TMC का दामन छोड़ के भाजपा में शामिल हो गए थे। लेकिन जब भाजपा में शामिल हुए, जरूर बोलेंगे कि भाजपा ने बंगाल में अच्छा जो है वो सीटें, हाँ प्रदर्शन भी उनका अच्छा था और सीटें भी जो है वो पहले से कई अधिक जो है वो जीत कर लेकर आए लेकर आए।
प्रदर्शन किया था। हम्म। की तुलना में, बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन बहरहाल जो है वहाँ के मुख्यमंत्री तो mamta बनर्जी हैं, तो सारी शक्ति जो है वो mamta बनर्जी के हाथ में है।
हम्म।
अब जब पार्टी के नेता जो है उन्हें BJP में कोई काम नहीं मिल रहा है तो वो कहाँ जाएंगे? वापस से उनकी घर वापसी हो गई है। कई नेता हैं इस लिस्ट में जो वापस TMC में शामिल हुए हैं।
बिल्कुल। अनुजा, मैं आपके बात से सहमत हूँ, लेकिन एक सवाल जो आपने जिक्र किया, आपने बातें कहा, उससे एक सवाल आ रहा है हमारा कि ये जो लगातार नेता एक दूसरे पार्टी में जा रहे हैं, तो एक तरफ देश की सबसे बड़ी पार्टी जिनके पास चाणक्य जैसा नेता हो और वो mamta बनर्जी के सामने खुद पस्त हो गए, लेकिन लगातार इस तरह से भारतीय जनता पार्टी के नेता TMC में जाना, उनमें शामिल होना, कहीं ना कहीं mamta बनर्जी की जीत तो हो रही है, लेकिन इसको क्या आप ये देख रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी के हार के साथ साथ ये अमित शाह जी का बहुत बड़ा हार है?
जी, ज़रूर देखेंगे, क्योंकि इससे पहले कई जगहों पे चुनाव हुआ जिसमें भाजपा की जो है वो ज़ोरदार जीत हुई। उसके बाद जो है लगातार भाजपा जीत की ओर बढ़ता ही जा रहा है। कई राज्यों में भाजपा की अभी देखें तो सरकार भी है। इस बार जो, जो है वो पश्चिम बंगाल के लिए भी भाजपा ने कई रणनीति तैयार की थी, लेकिन जो है वो भाजपा फेल रही, फेल रही इन द सेंस कि उनका जो पार्टी का प्रदर्शन अच्छा था लेकिन पार्टी जीत नहीं सकी चुनाव। बहरहाल mamta बनर्जी जो है वो अपनी सीट से हार गई, लेकिन मुख्यमंत्री mamta बनर्जी ही हैं अभी। इस बीच बता दें कि अमित शाह जो है वो अपनी, उनकी जो रणनीति है वो काफ़ी अलग रहती है, लेकिन इस बार उन्हें ये चीज़ एक्सेप्ट करना होगा कि बंगाल में उनकी रणनीति इस बार फेल रह गई है, क्योंकि mamta बनर्जी ने बाजी मार ली है और mamta बनर्जी जो है वहाँ पे पिछले कई समय से जो है वहाँ पे शासन कर रही हैं और उनका वहाँ पे काफ़ी मजबूत पकड़ है जो कि उनको हिलाने में काफ़ी टाइम लगेगा। लेकिन हाँ, BJP ने शुरुआत इसकी ज़रूर कर दी है।
हाँ बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अनुजा, अब एक सवाल ही आएगा कि जिस तरह से आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से लोकसभा चुनाव में प्रदर्शन किया 2019 में, बढ़ चढ़कर उन्होंने सीटें लाई जितना उसे उम्मीदें नहीं की जा रही थी, लेकिन विधानसभा चुनाव में उसी के बेस पे लगा कि अब बहुत कुछ होने वाला है, अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन जाएगी, लेकिन अचानक जो है ये जो पलड़ा पलटा है वो ऐसा पलटा कि अब एक पूरे भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता जो इस तरह से अपने आप को हार महसूस कर लिए कि जिस तरह से वो बयां नहीं कर पा रहे। तो अब सवाल ये है कि क्या mamta बनर्जी की तरफ से, TMC की तरफ से जो लगातार ये नेता उन पे जा रहे हैं, तो उनको कितना मजबूती मिलेगा, TMC कितना मजबूत होगा? और एक सवाल जो चर्चा में चल रहा है अभी कि पीएम मोदी पद के लिए mamta बनर्जी जो है उनको कंपेयर कर रहे हैं लोग, उनका जो तुलना कर रहे हैं कि विपक्ष के तौर पर एक mamta बनर्जी है, तो क्या इससे भी उनका उत्साह बढ़ता है, बढ़ता जाएगा क्या?
जी ज़रूर, जैसे बंगाल में चुनाव हुए और BJP ने बहुत कड़ी टक्कर दी थी, क्योंकि BJP ने TMC के नेताओं को आमने-सामने खड़ा कर दिया था। TMC के ही नेता BJP में बुला लिए गए थे और BJP और TMC दोनों आमने-सामने खड़ी हो गई थी, लेकिन इसके बाद भी TMC को वहां पे जीत मिली। अब जब वहां पे TMC जीत गई और कई राज्यों में देखे तो अगर तुलना की जाए मोदी और दूसरे दलों की, विपक्षी दलों के साथ जो कोई स्ट्रांग फेस है तो वो mamta बनर्जी ही हैं, क्योंकि बंगाल में जिस तरह से mamta बनर्जी ने जीत हासिल की है उससे यही चीज़ लग रहा है कि और कोई नेता जो है वो मोदी को अभी टक्कर देता नहीं दिख रहा है। बात करें अगर कांग्रेस की राहुल गांधी की, तो राहुल गांधी का ऐसा कुछ प्रदर्शन अभी दिखता नहीं नजर आ रहा है। इस वजह से 2024 में जो आम चुनाव है, आम चुनाव को लेकर जो है सबसे स्ट्रांग फेस वो mamta बनर्जी का ही माना जा रहा है, क्योंकि उन्होंने भाजपा को धूल चटा दी है बंगाल में।
बिल्कुल, अब एक अनुजा मेरा पर्सनल सवाल है, वो ये कि जिस तरह से आपने देखा विजय रूपानी का इस्तीफा हुआ, अभी किस तरह से बाबुल सुप्रियो TMC में शामिल हो गए, तो मेरा सवाल ये है कि जो जहाँ से चुनाव लड़ते हैं वहाँ की जनता उन पे जो विश्वास करती है, जिस उम्मीद से उन्हें वोट देती है ताकि वो मंत्री बने, नेता बने, विधायक बने, सांसद बने, ताकि उन तमाम लोगों की परेशानियों को दूर कर सके, उन तमाम लोगों के विश्वास पे खड़े हो सके। लेकिन अचानक इस्तीफा देना, एक पार्टी से दूसरे पार्टी में जाना, पार्टियों के नुकसानी के साथ साथ लोगों को कितना दिक्कत फेस करना पड़ता होगा, इसको किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, ये नई बात नहीं है कि कोई नेता इस पार्टी से उस पार्टी में चला जाए या उस पार्टी से इस पार्टी में चलाए। ये बहुत सदियों से चला आ रहा है कि जहाँ पे नेताओं को लगता है कि हमें यहाँ पे अच्छा पद दिया जाएगा या फिर पार्टी में सम्मान मिलेगा, तो उस हिसाब से जो है वो नेता पार्टी चेंज कर लेते हैं। लेकिन हाँ, इसे ये नहीं कह सकते हैं कि पार्टी को नुकसान ज़्यादा होता है, क्योंकि जो नेता दूसरे पार्टी में जाते हैं उस पार्टी को तो मजबूती मिल जाती है, लेकिन जो छोड़ देते हैं पार्टी, वहाँ पर भी देखा जाए तो बहुत ज़्यादा नुकसान अभी हाल के दिनों में नहीं हो रहा है, क्योंकि दूसरे पार्टी जो होते हैं वो भी दूसरे नेता को बुला लेते हैं। अब विकल्प बहुत ज़्यादा है। पहले क्या थी कि पहले एक ही नेता पर बाजी लगाए जाते थे और वही स्ट्रॉन्ग फेस होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब मोदी सरकार जब से आई है तब से जो है वो विपक्ष के पास भी और सरकार के पास भी कई अहम चेहरे हो गए हैं।
एक छोटा सा सवाल आखिर में अनुजा, और वो ये कि बाबुल सुप्रियो जो अभी शामिल हुए TMC में, इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है, इससे किस पार्टी को फायदा होगा और किसको नुकसान होगा? क्या TMC को फायदा होगा या नुकसान, या भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा या नुकसान?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को तो नुकसान हो चुका है, क्योंकि अब वहाँ पे उनकी सरकार बनी नहीं है और अब भाजपा में कुछ खास काम अभी है नहीं, चुनाव आने में अभी बहुत ज़्यादा समय है।
हम्म।
तो इस बीच जो है वो बाबुल सुप्रियो ने समझदारी दिखाई है और वो TMC में शामिल हो गए। हाँ, लेकिन TMC में जो शामिल हुए इससे बाबुल सुप्रियो का ज़रूर फायदा होगा कि उनकी राजनीतिक करियर जो है वो उनको एक बढ़ावा ज़रूर मिल सकता है और TMC को भी इसका फायदा होगा क्योंकि पुराने कई नेता आ रहे हैं वापस TMC में, तो जब TMC में सभी नेता एक साथ जुट जाएंगे तो इसका फायदा तो पार्टी को जरूर मिलेगा।
हम्म। जिस तरह से कांग्रेस पार्टी का तमाम कई ऐसे राज्यों में जहां उनका वजूद खत्म हो रहा है, उसी तरह से पश्चिम बंगाल में भी आपके हिसाब से अब भारतीय जनता पार्टी का भी वजूद खत्म हो रहा है, लेकिन इससे और बहुत बड़ा झटका लगा है। अब देखना होगा कि भारतीय जनता पार्टी इस पर क्या अपना रुख करती है। बहुत बहुत शुक्रिया अनुजा हमें वक्त देने के लिए। बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9news। नमस्कार।